हेलो फ्रेंट्स डू सब्सक्राइब एंड क्लिक ऑन रिंग आइकन तो गेट फास्ट नॉटिफिकेशन वलकम फ्रेंट्स सेलफध्यन पर लाश्ट क्लास में हमने बात करी थी रेशियो एनलेसिस के बारे में बिकॉम कंप्यूटर अप्लिकेशन में इस तरीके की कोस्टिन्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे और अगर ऐसे कोस्टिन्स मिलते हैं तो आपको वहाँ पर कैसे करन करना है किस फॉर्मैट में आपको करना है वही आज की क्लास में भी हम डिसकस करने वाले हैं इससे पहले भी लाश्ट वीडियो में हमने डिसकस करा था हमारी लाइबलेटी और असेट्स के बारे में अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा तो पहले वह आप वीडियो क्योंकि current ratio का formula यही है current assets upon में current liability, current assets हमें यहाँ पर mention है debtor, bank, stock और BR के रूप में, जिनके sell number है D2, D3, D4 and D5, तो यह तो हमने रखा है उपर की तरफ क्योंकि current assets है, नीचे की तरफ हमें रखना है current liability, जो कि हमारे creditor, bills payable और bank overdraft है, तो इनके सभी amounts को अगर हम sum करें उपर की तर एक लाख 80,000 रुपे और current liability की अगर हम बात करें sum की, तो वो आता है हमारा 60,000, divide करने पर हमें current ratio मिल जाता है अपना 3, इसी तरीके से quick ratio अगर हम निकालना चाते हैं, या liquid ratio आपको मिल जाता है exam में, या asset test ratio, तीनों का मतलब एक ही है, तीनों में से आपको exam में कुछ भी मिल लिता है, तो उसका formula होता है, liquid assets upon में current liability, और liquid assets में आपको लेना है, D2, D3 and D5, यहाँ पर D2 की यानि की value आपकी है, sundry debtor की, D3 यानि की आपके bank की, और आपकी यहाँ पर D5, जो की value है, आपकी bills receivable की, stock हमें नहीं लेना, वो other current assets में हमारा count होता है, जो हमने अच्छे से discuss कर आता पिछली class में, current liability की अगर हम बात करें, तो same value हमारी creditor, bills, payable और bank overdraft की होगी, इन सभी को जोडने पर हमें liquid assets मिलती है, 1,60,000 रुपे और liability मिलती है, current liability 60,000 रुपे, डिवाइट करने पर हमें हमारा result मिल जाता है, quick ratio का 2.67, तो यह था हमारा quick ratio कैसे calculate करते हैं, current ratio कैसे calculate कर करते हैं, आने वाली videos में हमें और भी इसी से related questions देखने हैं, जिसको 2 questions के बारे में हम discuss करने वाले हैं next video में, अगर आपने channels को subscribe नहीं किया है, तो आने वाले updates के लिए आप channel को subscribe कर लें, वीडियो पसंद आया है, वीडियो को like करें, अपने friends के साथ share करें, thank you for watching, bye bye. कर दो